मोबाइल मैनिफेक्ट्रिंग कमपनी सामसंग ने अपने कस्टमर्स के लिए नया फोन सामसंग गैलक्सी एफ़ोर्टीन को लॉंच कर दिया है इस फोन की खासेतों की बात करें तो इस फोन में आपको बड़ी स्क्रीन ओक्ता कोर प्रोसेसर के साथ लेटेस्ट एंडॉड वर्जन देखने को मिलता है साथ ही इसमें बहुत कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं साथ ही इस device में हमें octa core processor देखने को मिलता है लेकिन company ने इस handset में किसी chipset का इस्तमाल किया है इस बात कारी जानकारी हमें नहीं मिली है लेकिन कहा जा रहा है कि MediaTek Helio G80 processor है RAM और storage की बात करें तो phone में हमें 6GB RAM के साथ साथ 128GB की storage देखने को मिलती है जो की micro SD card की मदद से 1TB तक बढ़ाई जा सकती है phone में Android 13 पर अधारित One UI 5.0 पर काम करता है camera और battery की बात करें तो phone के back panel में 3 camera है primary camera 50MP का है 2MP का micro camera और 2MP का depth sensor दिया गया है साथी 13MP का selfie के लिए front camera दिया जाता है इस phone में हमें 5000mAh की दमदार battery देखने को मिलती है तो battery के मामले में Samsung ने अपनी पूरी जान लगा दी है साथी इस phone में हमें 15W का fast charger देखने को मिलता है अब बात करते हैं इस device की कीमत की कीमत इस phone के लिए बहुत ही important रोल निबाता है क्योंकि mid range section के phone में 100-200 रुपे का भी अंतर एक phone को hit और flop कर देता है फिलाल Samsung Galaxy A14 के बारे में price की कोई भी जानकारी सामने नहीं आई है लेकिन सूतरों के मुताबिक इस phone की कीमत लगभग 15,000 रुपे रहने वाली है तो इस phone का इंतजार हमें भी है और आपको भी तब तक के लिए हमारे चैनल पे और वीडियोज देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले